नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Magadh Education पे। आखिरकार इंतजार करते करते हमारा SSC GD का नोटिफिकेशन आ चुका है। ये पहले आने वाला था 27 अगस्त को, लेकिन कुछ कारणवश एस के SSC की तरफ से अपडेट आता है कि उस दिन आपका नोटिफिकेशन नहीं आएगा। तो नया नोटिफिकेशन कब आएगा? ये आएगा 5 सितंबर यानी टीचर्स डे के अवसर पर आएगा। आज 5 सितंबर आपका जो नोटिफिकेशन है वो आ चुका है। चलिए इस नोटिफिकेशन में क्या-क्या चीज़ें हैं, कि कुछ चेंजेज हुए हैं कि नहीं हुए हैं, या फिर वही हमारा पुराना पैटर्न है, सब कुछ देखते हैं। और कितना वैकेंसी, ये सब सारा कुछ देखेंगे कि एग्जाम का पैटर्न क्या-क्या है, सारा कुछ इसी वीडियो में देखेंगे। देखिए, सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, सब, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ कब है, क्या है कि आपका जो नोटिफिकेशन है, मतलब जो आपका फॉर्म है, ये कब से भराएगा, कब तक भराएगा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही होता है, ठीक है। तो ये जो आपका शुरू हो जाएगा आज 5 सितंबर, आज आपका शुरू हो गया है, आप जाकर फॉर्म भर सकते हैं। और कब तक भर सकते हैं, तो ये आप भर सकते हैं चौ-, 14 अक्टूबर तक आप फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। भरने के बाद जो आपका पेमेंट का टाइम है वो एक दिन एक्स्ट्रा दिया जाता है कि ऑनलाइन पेमेंट आप कर सकें। कब तक का टाइम है, तो वो 15 अक्टूबर तक का टाइम है। उसके बाद आपको करेक्शन विंडो खुलेगा, ये 5 नवंबर को खुलेगा और 7 नवंबर को ख़त्म हो जाएगा। लेकिन ऐसा करिएगा ही नहीं कि आपको करेक्शन का ज़रूरत पड़े, आप फॉर्म ही भरिएगा, थोड़ा ध्यान से भरिएगा, सही से भरिएगा, ठीक है। करेक्शन का ज़रूरत आपको नहीं पड़ना चाहिए। और जैसा कि पिछले वीडियो में बताए थे, जो 27 अगस्त को वीडियो था, उसमें कि जो हमारा एग्जाम का डेट है उसमें कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ा। ये आपका जो एग्जाम होना है जनवरी फरवरी 2025 के बीच में हो जाना है। नोटिफिकेशन भले ही 10 दिन डिले हुआ, लेकिन जो हमारा एग्जाम तारीख है उसमें कुछ भी डिले नहीं हुआ है। अब चलिए आगे क्या है, जिसका सबसे सबसे ज़्यादा इंतजार रहता है, जिस चीज़ का सबसे ज़्यादा इंतजार रहता है वो क्या होता है कि कितना सीट है, टोटल कितना सीट है। देखिए टोटल कितना सीट है बीएसएफ के लिए, टोटल मेल में कितने हैं 13,000, सीआईएसएफ के लिए टोटल मेल में कितने हैं 6,430, सीआरपीएफ के लिए कितने हैं 11,299, एसएसबी के लिए कितना है 819, आईटीबीपी के लिए कितना है 2,564, एआर के लिए कितना है 1,148, एसएसएफ के लिए कितना है 35 और एनसीबी के लिए कितना है 11। टोटल मेल के लिए कितना है 35,000, मेल के लिए टोटल कितना है 35,000। अब फीमेल का भी कुछ है, फीमेल के लिए कितना है, फीमेल के लिए बीएसएफ है 2,348, सीआईएसएफ है कितना है 715, ठीक है। एसएसबी के लिए फीमेल में कोई भी सीट नहीं है, एसएसबी के लिए कोई भी सीट नहीं है और एक आपका एसएसएफ में कोई भी सीट नहीं है, बाकी सब में कुछ कुछ है, ठीक है। टोटल फीमेल का कितना है 3,869, ठीक है। इस प्रकार जो मेल प्लस फीमेल टोटल जो वैकेंसी है आपका वो कितना है, वो है तीन हज़ार नौ उनचालीस हज़ार चार सौ इक्यासी है। कितना है? उनचालीस हज़ार चार सौ इक्यासी। बस छः सौ साढ़े पाँच सौ और रहता तो ये चालीस हज़ार प्लस हो जाता, ठीक है। हालांकि ये टेंटेटिव वैकेंसी होता है। टेंटेटिव का मतलब क्या है कि बाद में जाकर चेंजेज हो सकते हैं, मतलब कुछ बढ़ भी सकता है, कुछ घट भी सकता है, लेकिन नॉर्मली ये देखा जाता है कि जो आपका वैकेंसी होता है वो हमेशा बढ़ता ही है, ठीक है। ये फाइनल होते होते कहाँ तक पहुंचेगा नहीं कहा जा सकता है, लेकिन जो अभी आया है नोटिफिकेशन उसके हिसाब से आपका जो वैकेंसी है वो कितना है, वो है उनचालीस हज़ार चार सौ इक्यासी। लेकिन आपको चाहिए सिर्फ एक और एक सीट, इसलिए ये नहीं सोचिएगा, कोई ये नहीं सोचिएगा कि कम सीट है, कोई ये नहीं सोचिएगा कि बहुत ज़्यादा सीट है तो आराम से पढ़ेंगे, कोई ये नहीं सोचिएगा कि हम अभी क्यों पढ़े, वैकेंसी कम है, वैकेंसी कम तो है नहीं। आपको बस अपने एक सीट से मतलब होना चाहिए और किसी भी चीज़ से नहीं। कितना सीट है, भले ही 2000 वैकेंसी क्यों न रहे, लेकिन आपको मतलब होना चाहिए कि उस 2000 सीट में मेरा एक सीट फाइनल है, फिर भी ये फिर भी लगभग चालीस हज़ार के आसपास है, ठीक है। तो रिलैक्स भी आपको नहीं हो जाना है, आपको अपने एक सीट से मतलब रखना है। अब देखिए age limit, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। age limit क्या है कि कोई भी कैंडिडेट 18 साल से कम नहीं और 23 साल से ऊपर नहीं, ये आपका age limit है। आप ऐसे भी आपको बता रखा है क्या कि जो आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, 2 जनवरी 2002 से पहले का जन्म नहीं होना चाहिए। मतलब कि आप, आपका जन्म अगर 2 जनवरी 2002 से पहले हुआ है तो आप नहीं भर सकते हैं, या फिर 1 जनवरी 2007 के बाद हुआ है तब आप नहीं भर सकते हैं, ठीक है। लेकिन रिलैक्सेशन है, जैसे एस सी एस टी के लिए 5 साल का रिलैक्सेशन है और ओ बी सी के लिए कितना है, 3 साल का रिलैक्सेशन है। ऐसे भी कुछ और एक्स सर्विसमैन ये सब रिलैक्सेशन है। अब आगे क्या कह रहा है कि इसके लिए आपको कौन सा डिग्री चाहिए और उस डिग्री, वो डिग्री आपको कब तक मिल जाना चाहिए। देखिए जो आपका age limit काउंट होगा वो काउंट कब से होगा, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के हिसाब से वो काउंट कब से हो, कब होगा, वो आपका होगा ये कि आपका जो दसवां का डिग्री है, सिर्फ एक चीज़ चाहिए और कुछ नहीं, आपका टेंथ का या मैट्रिक जो भी बोलिए उसका सर्टिफिकेट आ जाना चाहिए कब, 1 जनवरी 2025 से पहले आ जाना चाहिए। और दूसरा लाइन में ये भी लिख रखा है कि अगर सर्टिफिकेट इससे पहले नहीं आता है तो आप एलिजिबल भी नहीं है, अगर एलिजिबल किसी तरीके से भर भी लेते हैं तो कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो आपका जो टेंथ का डिग्री है, जो सर्टिफिकेट है, वो कब तक आ जाना चाहिए, वो 1 जनवरी 2025 तक आ जाना चाहिए। अब ये कहाँ से होना चाहिए, बहुत लोग ये भी मैसेज करते हैं कि कहाँ से होना चाहिए। ये किसी भी जगह से, जो भी government verified, government recognised school है, यूनिवर्सिटी है, कहीं से भी हो, ये सब जगह वैलिड है।
अगले पे आते हैं। अगला पे क्या है, gd वाले में जो एनसीसी का सर्टिफिकेट जिनके पास है उनको क्या मिलेगा, बोनस मार्क्स मिलेगा। कितना, जैसे जिनके पास सी एनसीसी सी सर्टिफिकेट है उनके लिए पाँच परसेंट है टोटल एग्जामिनेशन का, बी एनसीसी बी सर्टिफिकेट के लिए तीन परसेंट और एनसीसी एक सर्टिफिकेट वालों के लिए दो परसेंट का, ठीक है। अब आगे आइए, फीस कितना है। फीस SSC का अगर आप तैयारी कर रहे होंगे, SSC का कोई भी वीडियो देखे होंगे, आपको पता है कि फीमेल कैंडिडेट के लिए कुछ भी फीस नहीं होता है। फीमेल कैंडिडेट के लिए हमेशा फ्री है, ठीक है। और मेल कैंडिडेट में भी अब आता है जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी। उसमें भी क्या है कि अब जो चार्जेज लगेगा, जो भी चार्जेज है ज़्यादा भी नहीं है, सौ रुपया चार्जेज है। ये सिर्फ किस में, किसके लिए लगता है, तो ये लगता है मेल कैंडिडेट्स के लिए। मेल कैंडिडेट्स में भी किसके लिए देखिए कौन कौन होता है, एक आपका होता है जनरल, एक होता है ओबीसी, एक होता है एससी और एक होता है एसटी। तो ये एससी एसटी वालों के लिए नहीं, जो फीस लिया जाता है वो फीस लिया जाता है सिर्फ जनरल और ओबीसी वालों से। कितना, तो सौ रुपया। जो भी जनरल और ओबीसी के कैंडिडेट है, मेल कैंडिडेट है, उनको उनके लिए ये फीस है, कितना, सौ रुपया है, ठीक है। अब देखिए क्या कह रहा है, जो भी क्वेश्चन होंगे वो इंग्लिश हिंदी के साथ साथ कुछ कुछ रीजनल लैंग्वेज में भी अवेलेबल होंगे। जो आपका एग्जाम कंडक्ट होगा वो इंग्लिश और हिंदी जो नॉर्मल होता है वो तो होता ही है, लेकिन अगर किन्हीं का रीजनल लैंग्वेज सेलेक्ट करते हैं जैसे असमीज, बंगाली, गुजराती, कन्नड़, कन्नड़ और कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी, मरा, मराठी, उड़िया, पंजाबी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, आप कोई भी रीजनल लैंग्वेज में एग्जाम दे सकते हैं, ठीक है। अब सवाल यह है कि निगेटिव मार्किंग है कि नहीं, तो gd में निगेटिव मार्किंग है। कितना निगेटिव मार्किंग है, एक गलत करने पे आपका 0.25 नंबर कट जाएगा। कितना, 0.25 नंबर कट जाएगा, कितने पे, एक गलत करने पे। चलिए अब क्या आता है, मोड ऑफ सिलेक्शन। जब आप तैयारी कर रहे हैं और जब आपका ज्वाइनिंग आएगा, इसके बीच आपको किस किस फेज से गुजरना पड़ेगा। जैसे आज नोटिफिकेशन आया, सबसे पहले आपको क्या करना है, फॉर्म भरना है। फॉर्म क्यों भरना है, ताकि आप इसके लिए एलिजिबल हो जाएं। फॉर्म आपको क्यों क्यों भरना है, ताकि आप इसके लिए एलिजिबल हो जाएं, ठीक है। ये क्या होगा, ये होगा आपका computer based examination. Computer based examination का मतलब क्या है कि आपको जब एग्जाम कंडक्ट होगा, जो कि जनवरी फरवरी में होना है, जब कंडक्ट होगा उसमें क्या हो जाएगा, आपको जाना है कंप्यूटर स्क्रीन पे बैठना है, उसमें से आपको सामने क्वेश्चन दिखेगा, चार ऑप्शन दिखेगा, आपको सही आंसर मारना है और आपको कट ऑफ क्लियर करना है, ठीक है। इसमें क्या क्या चीज़ होता है आगे चलकर डिस्कस करेंगे। उसके बाद आपका क्या होगा, आपका फिजिकल होगा और मेडिकल होगा।
उसके बाद क्या हो जाएगा, जो तीसरा स्टेप होता है वो आपका होता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। बिना कागज पत्तर चेक किए थोड़ी आपको ज्वाइनिंग दे देगा, ठीक है। और कागज में क्या क्या देखता है, जो आप भरे हैं SSC की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन के समय भरे हैं वो ओरिजिनल है कि नहीं, आप डेट मैच कर पा रहे हैं कि नहीं, जो आपका टेंथ के लिए चाहिए था कि एक जनवरी 2025 तक आपको सर्टिफिकेट चाहिए, एज चाहिए, ये सब आपका चाहिए, इसके अंदर चेक हो जाएगा। अब आइए अगले स्लाइड पे। अगला स्लाइड, जैसा कि अभी बताए थे कि पहला फेज में क्या आता है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन। इसमें क्या क्या चीज़ पूछा जाएगा, तो इसमें क्या क्या चीज़ पूछा जाएगा, देखिए ये एक घंटे का एग्जाम होगा। कितने घंटे का? एक घंटे का एग्जाम होगा। इस ये चार सेक्शन में एग्जाम होता है, ठीक है। और हर सेक्शन में बीस बीस सवाल आता है और एक सवाल पे आपको दो नंबर मिलते हैं। बीस सवाल का चालीस नंबर, मतलब एक सवाल पे दो नंबर मिलते हैं, ठीक है। अब कौन कौन से सब्जेक्ट का होता है, देखिए कौन कौन से सब्जेक्ट का होता है। एक तो आपका रीजनिंग हो जाता है, पार्ट वन क्या है, रीजनिंग है। रीजनिंग के बीस सवाल आएंगे, टोटल चालीस नंबर के, निगेटिव मार्किंग जीरो पॉइंट टू फाइव जैसा कि पहले बताएं। पार्ट बी क्या है आपका, जीके या जीए या फिर करंट अफेयर, सारा कुछ इसी के अंदर आता है। बीस सवाल आएंगे चालीस नंबर के, negative marking zero point two five. Elementary mathematics, elementary mathematics का मतलब क्या है, मैथ में क्या क्या चीज़ है। देखिए एलिमेंट्री मैथमेटिक्स है बस सिंपल सिंपल से क्वेश्चन जो आप टेंथ लेवल तक पढ़े हैं वही सब कुछ है, मतलब कि एडवांस ज़्यादा नहीं पूछा जाता है, अरिथमेटिक पूछा जाता है, अरिथमेटिक में भी बेसिक बेसिक सवाल ही पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये इसके भी बीस सवाल चालीस नंबर के, और इंग्लिश या हिंदी आप कोई भी एक चीज़ कर सकते हैं, ले सकते हैं, मतलब कि आपको जब एग्जाम सेंटर पर जाएंगे आपको दोनों ऑप्शन मिलेगा। ऐसे आपको वहाँ पे भी मिलेगा, जब फॉर्म भरेंगे वहाँ पे भी आप पूछा जाएगा कि आप किस मोड में एग्जामिनेशन देना चाहते हैं, वो अलग चीज़ है, मोड में एग्जामिनेशन देना चाहते हैं ये अलग चीज़ है। ये आपका पेपर आएगा, जैसे इंग्लिश से बीस सवाल आप अटेम्प्ट करिए या हिंदी से बीस सवाल अटेम्प्ट करिए। सबसे ज़्यादा दिक्कत इसमें ये होता है कि कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि बीस सवाल आपको अटेम्प्ट करना है, कुछ लोग अगर इंग्लिश में दस सवाल आ रहा है, हिंदी में दस सवाल आ रहा है, तो इंग्लिश के दस सवाल अटेम्प्ट कर लेंगे और हिंदी के दस सवाल अटेम्प्ट कर लेंगे। ऐसा नहीं करना है, जो भी अटेम्प्ट करना है आपको एक ही सब्जेक्ट छूना है, या तो हिंदी छुइए या फिर इंग्लिश छुइए। अगर दोनों करिएगा तो आपका चांसेज है कि दोनों में आपका कोई भी नंबर काउंट नहीं हो। इसलिए क्या करना है, हो सके तो आप डिस्क्वालीफाई भी हो सकते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, आप या तो हिंदी पकड़िए या इंग्लिश पकड़िए, कुछ भी पकड़िए, लेकिन बस एक ही चीज़ पकड़िए। टोटल कितने सवाल हैं? टोटल अस्सी सवाल। टोटल कितने सवाल? अस्सी सवाल। और अस्सी सवाल के लिए आपको मिलेगा एक घंटा। कितना मिलेगा? एक घंटा। अब चलिए सिलेबस में जैसा बताएं, जीके, रीजनिंग, मैथ, इंग्लिश या हिंदी। अब सिलेबस देख लेते हैं हम लोग। सिलेबस में क्या क्या है देखिए, हालांकि हर सब्जेक्ट का आपको अलग से डिटेल वीडियो मिलेगा, लेकिन ये ओवरव्यू वीडियो है तो इसमें के हिसाब से देख लेते हैं। सबसे मेन चीज़ जीके में जो होता है वो क्या होता है, स्पोर्ट्स से रिलेटेड, हिस्ट्री और इंडिया इसके नेबर कंट्री, कल्चर, जियोग्राफी, फिर आपका क्या है इकोनॉमिक साइंस, जनरल पॉलिटी मतलब पॉलिटी है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन और साइंटिफिक रिसर्च, ये सब जो बेसिक बेसिक जो चीज़ होते हैं जीके में वो चीज़ आपका पूछा जाता है। इसके अलावा भी बहुत कुछ है, आपका करंट अफेयर भी थोड़ा बहुत आ जाता है, ठीक है। अब आइए क्या रीजनिंग में, रीजनिंग में क्या क्या है, रीजनिंग का आपको वीडियो जल्द ही मिल जाएगा, बहुत ही जल्द मिलेगा, मतलब आपको कल छः मतलब छः सितंबर को आपको रीजनिंग का डिटेल वीडियो मिल जाएगा कि उसमें क्या क्या चीज़ होना चाहिए, आपको मैथ का भी वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। जो रीजनिंग के मेन मेन चीज़ होते हैं जैसे कि एनालॉगी, डिफरेंसेज, विजुअल विजुअलाइजेशन, सारा कुछ जो है आपको है। और ये Magadh Education चैनल पे इसका पढ़ाई भी होगा, ऐसा नहीं है कि सिर्फ वीडियो ही बनाकर छोड़ दिया जाएगा। आप लोग देखे होंगे कि SSC GD का प्रैक्टिस क्लास चालू भी हो चुका है, ठीक है। Visual memory, discrimination, observation, relation concept, relationship concept, arithmetic reasoning and figural, ये सारा कुछ आपका क्या है, ये सब सारा कुछ रीजनिंग का syllabus है। अब आइए किस पे, मैथ पे। मैथ का वीडियो आपको आज ही मिलेगा, ठीक है। मैथ में क्या क्या चीज़ है, percentage, ratio, profit and loss, discount, simple interest, compound interest, number system और प्रॉब्लम रिलेटेड टू नंबर्स। सिर्फ इतना ही नहीं है, और भी है। और क्या क्या है आपका, computation of whole number, decimal fraction, relationship between numbers, ये सब जो सारा कुछ देख रहे हैं, इतना डरने की जरूरत नहीं है ज़्यादा। ये सब सारा कुछ जब हम पढ़ेंगे तो नंबर सिस्टम के अंदर ही सारा कंप्लीट होगा। Fundamental arithmetic operations, average, time and distance, ratio and time, time and work, mensuration. Advance math का बस एक छोटा सा पोर्शन आता है मेंसुरेशन। मेंसुरेशन देखकर आपको डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि gd के अंदर जो भी मेंसुरेशन का सवाल रहता है, मेंसुरेशन से रिलेटेड जो भी सवाल रहते हैं SSC gd के अंदर जो भी एग्जाम में आते हैं, उसमें क्या होता है कि बस आपको फार्मूला पे सीधा सीधे आपको रेडियस दे दिया जाएगा, हाइट दे दिया जाएगा, आपको बोला जाएगा कि निकालिए इसे वॉल्यूम निकालिए, टोटल सरफेस एरिया निकालिए। एकदम बेसिक से सवाल रहते हैं, मतलब कि मेंसुरेशन बस ऊपर ऊपर से आप पढ़ेंगे तब भी चलेगा, उतना ही करना है। बाकी जो अर्थमेटिक का पार्ट रह गया, अर्थमेटिक में ये दोनों चैप्टर जो होते हैं सबसे ज़रूरी चीज़ होते हैं। ये दोनों अगर आपका कंप्लीट है, बाकी का सारा चैप्टर आसानी से कंप्लीट कर सकते हैं। और ये कहाँ से कंप्लीट करना है ये भी अभी आपको बताएंगे। इसके बाद आता है हमारा हिंदी का syllabus. हिंदी के syllabus में संधि, उपसर्ग, प्रत्यय, पर्यायवाची शब्द, मुहावरे, ये सब जो जो चीज़ होते हैं, विलोम शब्द, शब्द युग्म, ये सब सारा कुछ आता है हिंदी के syllabus में, ठीक है। अब आइए इंग्लिश के syllabus में। इंग्लिश के syllabus में क्या क्या है, फिल इन द ब्लैंक्स, जो कि नॉर्मली सारे एग्जाम में, SSC के सारे एग्जाम में रहते हैं कि fill in the blanks, error spotting, phrases, synonyms and antonyms, cloze test, phrase and spelling, one O W S और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आर सी। चलिए, ये तो हो गया हमारा किस चीज़ का, ये हमारा हो गया कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन में सारा कुछ सिलेबस वगैरह सारा कुछ देखे। इसके बाद क्या होता है, पीएसटी और पीएमटी, ये पीएसटी पीएसटी डबल हो गया, इसको इग्नोर करिएगा, ठीक है। एक होता है पीईटी, हाँ पीईटी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। इसमें क्या हो जाएगा, इसमें आपका क्षमता चेक किया जाएगा। क्षमता कैसे चेक किया जाएगा, आपको दौड़ाया जाएगा कि दौड़िए। जो मेल कैंडिडेट हैं उनके लिए क्या हो जाएगा कि 24 मिनट का रेस होगा, पाँच किलोमीटर, पाँच किलोमीटर आपको 24 मिनट में कंप्लीट करना है। ये किसके लिए है, जो लद्दाख रीजन से नहीं है, जो नहीं है उनके लिए 24 मिनट का रेस होगा, और जो लद्दाख रीजन से हैं उनके लिए 7 मिनट का रेस होगा। जो जनरल वाले हैं लद्दाख के अलावा उनको 24 मिनट में 5 किलोमीटर दौड़ना है, ठीक है। और जो लद्दाख में है उनको 7 मिनट में साढ़े छः किलो, मतलब साढ़े छः नहीं सॉरी एक पॉइंट छः किलोमीटर दौड़ना है। ये हो गया मेल के लिए। अब आइए फीमेल के, के लिए। फीमेल के लिए क्या है, जो लद्दाख से बाहर के हैं, लद्दाख से बाहर के हैं उनको साढ़े आठ मिनट में one point six kilometre cover करना है, ठीक है। और फीमेल कैंडिडेट के लिए ही जो लद्दाख रीजन से है उनको, उनके लिए पाँच मिनट का रेस होगा और पाँच मिनट में 800 मीटर कवर करना है। ये हो गया दौड़ का पार्ट। इसके बाद आपका क्या हो जाता है, इसके बाद आता है आपका PST, physical standard test. Physical standard test का मतलब क्या हो जाता है कि आप उसके लिए एलिजिबल हैं कि नहीं, जैसे आपका हाइट, आपका चेस्ट, ये सब कुछ आपका देखा जाएगा, ठीक है। जैसे जो हाइट होना चाहिए वो मेल कैंडिडेट का कितना है, 170 सेंटीमीटर, और फीमेल के लिए कितना है, one fifty centi, one fifty seven centimetre. इनमें इनके हाइट में किसके किसके लिए छूट रहता है, तो ये रहता है आपका किसके लिए, एसटी के लिए रहता है, और जो हिली एरिया से हैं उनके लिए थोड़ा बहुत रहता है। अब आइए चेस्ट के लिए। चेस्ट सिर्फ मेल कैंडिडेट का होता है, फीमेल कैंडिडेट का नहीं। अब चेस्ट में क्या है कि बिना फुलाए हुए, बिना फुलाए हुए आपका 80 सेंटीमीटर होना चाहिए। अगर आप फुलाते भी हैं तो कम से कम, जैसे होता है ना चेस्ट, चेस्ट अभी हमारा अस्सी सेंटीमीटर है मान के चलिए, तो फुलाने पे कम से कम आपका 5 सेंटीमीटर बढ़ना चाहिए। कितना, 5 सेंटीमीटर बढ़ना चाहिए। ये आपका हो जाता है, ये स्टैंडर्ड आपका चेक किया जाएगा। और जो वजन होना चाहिए वो आपका मेडिकल स्टैंडर्ड, मतलब कि आप अपना वजन बीएमआई इंडेक्स में जो भी आपका वजन होता है वो आप चेक कर सकते हैं। फिर इसके बाद हमारा पीईटी पीएसटी खत्म होता है। इसके बाद हमारा होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपका क्या क्या चेक किया जाएगा, आपका सारा डॉक्यूमेंट चेक किया जाएगा, आप आपका एज चेक किया जाएगा, आपका यूनिवर्सिटी मतलब कि बुक गवर्नमेंट वेरीफाइड है कि नहीं, ये सब सारा कुछ चेक किया जाएगा। तो ये वीडियो रह गया किसके बारे में, ये वीडियो रह गया कि SSC के अंदर जितने, gd के अंदर जितना भी जानकारी आपको मिलना चाहिए, जितना आपको पता होना चाहिए, ठीक है, तो सारा कुछ इस वीडियो में कवर हो गया। बाकी आगे की डिटेल वीडियो आपको अगले वीडियो में, आ, डिटेल आपको अगले वीडियो में मिलेगा, जैसे उसमें मैथ का syllabus, मैथ का syllabus कैसे कवर करना है, तीन महीना आपके एग्जाम में है तो तीन महीना कैसे पढ़ेंगे, ये आपको इसी चैनल पे मिल जाएगा। तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। अगर आपको तैयारी करना है तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।